खास प्रेस वारता है और एक ज्वलंत मुद्दे पर है और जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे साथ कॉंग्रेस पार्टी के नेता ही नहीं वो लोग जिन्होंने भारत का नाम और हिंदुस्तान का पर्चम खेल के जगत में लहराया है वो आज इस मंच पर हैं किसी और कारण से ह होते तो हमें बड़ा गर्व होता लेकिन वो आज इस मंच पर हिंदुस्तान के उन खिलाडियों की वेदना और उनके दर्द को समझाने के लिए बताने के लिए और सरकार से सक्त सवाल पूछने के लिए मजबूर है जिसका जवाब बहुत पहले आ जाना चाहिए था बहु फिल्ड इवेंट अर्जुन अववाडी है पदमश्री है और मेरे बाए पर मेरे भाई और विजेंदर सिंग है ओलंपियन है और तगड़े मुद्दों पे हमेशा अपना मत देते हैं और साथ में खिलाडियों के खड़े रहते हैं इससे पहले कि मैं दोनों लोगों को मैं एक बात जरूर बुछना चाहती हूँ 72 घंटे से उपर हो गए और जिसको अंग्रेजी भाषा में unprecedented कहा जाता है ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि the most decorated athletes of Indian sports, sports stars जिनकी विश्व में जिनोंने भारत का पर्चम लहराया वो बेटियां जो शेरनियों की तरह दहारती हैं दंगल में कुष्टी की रिंग में आज जंतर मंतर पर बैट कर जब उनकी आँखों से आंसु निकलता है तो सरकार की ये खामोशी अपने आप में निंदन यहीं नहीं अपने आप में और बहुत गंभीर और गहरे सवाल ख अंसद ब्रिजभूशन सिंग जरूर हैं लेकिन उससे जादा आज कट घरे में प्रधानमंतरी मोधी खड़े हैं और ये मैं बिना रीजन के नहीं बोल रही हूँ ये एक पैटर्न है विनेश फोगट जी ने अपनी पहले दिन की प्रेस कॉन्फरेंस में कहा था कि उन्होंने अपने परिवार के साथ जाकर 2021 के अक्टूबर महिने में मोधी जी को सारी असलियत से वाकिफ कराया था उन्होंने सच बताया था और अपनी जान पर होने वाले हमले का अंदेशा भी जाहिर किया था और मोधी जी ने कहा था नहीं नहीं तुम्हें कुछ नहीं होगा सवा साल तक और मोदी जी ने सारजुनिक रूप से विनेश कोगर जी को अपनी बेटी का है कि तुम तो मेरी बेटी जैसी हो मैं तुमारे सारे परिवार को जानता हूँ तो आज सवाल ये है कि जब एक महिला अथलीट और डेकुरेटर महिला अथलीट इस देश के प्रधान मंतरी के पास जाकर फेडरेशन में हो रहे यौन शोशन और कुकृत्यों के बारे में अक्टूबर महिने में बताती है तो सवा साल तक मोदी जी ने क्या किया और वो इस पर चुप क्यों रहे क्या कारवाई हुई मंतरी ये सांसद अभी भी अपने पद पर बरकरार है कोई internal inquiry नहीं हुई कोई सवाल जवाब नहीं पूछा गया और हम ये क्यों ना पूछे कि इस सरकार का pattern है ये बड़े बड़े आक्षेप और बड़े बड़े आरोप लगते हैं उसके बाद कटगरे में इनके मंतरी इनके सांसद खड़े होते हैं लेकिन बेशर्मी के चलते और थितरही के चलते ये सरकार उनको पद से बरकास्त नहीं करती ये हमने अजय मिश्रा टेनी के केस में भी देखा था जो आज भी मंतरी बने हुए हैं और ब्रिजभूशन सिंग के केस में भी हम देख रहे हैं मेरा सवाल यह है कि देश के प्रधान मंतरी ने अक्टूबर 2021 के बाद विनेश फोगर जी का कहना है उनको सब कुछ बताया उसके बाद वो शांत क्यूं रहे जंतर मंतर पर बैठे हुए यह आथलीट्स उनकी आख के आसू और इन लड़कियों का आज शायद लड़की होने पर भी अफसोस जताना बहुत बड़े सवाल खड़ा करता है एक ही लाइन कहूंगी और उसके बाद मैं कृष्णा पुनिया जी को इंवाइट करूंगी कि वो अपना वक्तवे बोले हमने अभी तक सरकार के एक नुमाइंदे से इन कुकृत्यों की निंदा नहीं सुनी इसकी भर्सता नहीं सुनी मेरी कोई आशा नहीं है कि इस देश की महिला और बाल विकास मंतरी जो कि एक राहुल गांदी ट्रोल है वो इस वाक्ये पर एक भी शब्द बो प्रण के लोग बैठें ये क्या है भाजपा का चाल चरितर और चेहरा और क्या बेटी बचाओ वाकई में भाजपा से बेटी बचाओ का नारा था क्योंकि ये सारे नारे आज पूरी तरह से खोकले हैं क्या बेटी बचाओ और क्या खेलो इंडिया आपके जो ध्वजवाह स्पोर्ट्स के वो जंतर मंतर पर बैठ कर ये बोल रहे हमें यौन शोशर के लिए मजबूर किया जा रहा है ये बात प्रधान मंतरी को पता है और इस बात पर परदा गिराया जा रहा है